नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और लर्निंग video में। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि पूरे वर्ल्ड वाइड मार्केट में अगर आप देखो तो मार्केट यहाँ से कोई मार्केट 10% गिर चुका है तो कोई मार्केट 20% गिर चुका है। जापान का मार्केट 20% गिर चुका है और यहाँ पर यूएस का मार्केट 10% गिर चुका है। और अपना इंडियन मार्केट की बात करें तो तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट तक गिरा था। और अभी के टाइम पर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट आज गैप अप खुला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी चीज़ सिखाने वाला हूँ जिसकी मदद से आप यहाँ पर हर दिन प्रॉफिट बनाओगे, ठीक है। आपको सिर्फ एक बार ट्रेड लेना है और उसी ट्रेड को होल्ड करके रखना है, ठीक है। यहाँ पर बार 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 ट्रेड आपको लेना नहीं है कि आपको कॉल साइड में जाना है, पुट साइड में जाना है, बार बार आपको ट्रेड बिल्कुल नहीं लेना है, सिर्फ एक बार ट्रेड लेना है और वो भी मंथ की एक्सपायरी का, ठीक है। हम लोग यहाँ पर वीकली एक्सपायरी का ट्रेड लेते हैं और बार बार यहाँ पर हमारा प्रीमियम भी देना पड़ता है, यहाँ पर हमें काफ़ी सारा चार्जेस यहाँ पर पे करना होता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप मंथली एक्सपायरी का कोई भी ऑप्शन को अगर बाय कर लोगे, और अभी का टाइम आ चुका है कि आपको मंथली एक्सपायरी सिलेक्ट करना है, क्योंकि मंथली एक्सपायरी अगर आप सिलेक्ट करोगे और जिस तरह से मार्केट में सेलिंग देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर ये सेलिंग कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर अभी भी एक और बड़ी न्यूज़ आ रही है जो अभी मार्केट इसका रिएक्ट करने वाला है, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखना, ठीक है, अभी के टाइम पे अगर आप देखोगे तो मार्केट गैप अप खुला था, ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, बार बार यहाँ से सेलिंग आ रही है और अभी बस ट्रेंड लाइन के आसपास आकर यहाँ से एक पुल बैक ले रहा है मार्केट, समझ में आ रहा है, पुल बैक ले रहा है और फिर यहाँ पर एक बेस बना रहा है। तो यहाँ पर मार्केट का संकेत हमें समझना चाहिए कि मार्केट में सेलर की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है, सेलर नहीं चाह रहा है कि मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाए और मार्केट को यहाँ से नीचे ले जाने की पूरी कोशिश करेंगे। और वर्ल्ड वाइज अगर न्यूज़ देखोगे तो अभी बांग्लादेश का आपको पता होगा यहाँ पर एक काफ़ी सारा क्राइसिस हो चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पर फिर हमें पैनिक देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर काफ़ी सारे वार वगैरह चल रहे हैं यहाँ पर यूरोपियन मार्केट में, तो इसकी वजह से यहाँ पर पूरे वीक पूरे वीक बोल रहा हूँ, पूरा पंद्रह दिन या महीने के आसपास बोल रहा हूँ, मार्केट में यहाँ पर हमें सेलिंग ही देखने को मिलेगी, यहाँ पर मार्केट में बाइंग देखने को नहीं मिलेगी। तो इसलिए यहाँ पर मैं एक पी साइट में ट्रेड लेना चाहता हूँ और आप लोगों को बस एजुकेशन पर्पज़ के लिए बता रहा हूँ। अगर आप डेली हमारे यहाँ पर video देखते हो तो आप लोगों के लिए खासकर यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ कि आप मंथली एक्सपायरी का सिलेक्ट करना, यहाँ पर मैं जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करने वाला हूँ आप एग्जैक्टली वही स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट नहीं करना, 19-20 का आपको फर्क रखना है, क्योंकि यहाँ पर सेबी का काफ़ी स्ट्रांगली यहाँ पर रूल बताया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको सिंपल से एक ट्रेड लेकर बताने वाला हूँ कि मंथली एक्सपायरी का किस तरह से ट्रेड लिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मार्केट अभी बिल्कुल साइडवे यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और बिल्कुल अभी 50% के आसपास यहाँ पर रुका हुआ है। तो यहाँ पर हमें और एक सेलिंग देखने को मिल सकती है, बिल्कुल आज नहीं तो कल हमें सेलिंग देखने को मिलेगी, इसलिए यहाँ पर मैं मंथली एक्सपायरी का सिलेक्ट करने वाला हूँ।
सबसे पहले यहाँ पर मैं स्ट्रेटजी पे जाता हूँ। आप कोई भी अपना एंजल वन में, ग्रो ऐप में, जो भी आप आप लोगों के पास डीमेट अकाउंट हो उसमें आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं बाय और सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं डिस्क्लेमर भी लगा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे पी साइड में एंट्री बनानी है, तो यहाँ पर मैं कोई भी एड मनी वाला, अभी मार्केट जिस पॉइंट के आसपास चल रहा है चौबीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास अभी मार्केट चल रहा है, तो चौबीस हज़ार दो सौ का यहाँ पर मैं पी ऑप्शन यहाँ पर बाय कर लेता हूँ, नहीं तो चौबीस हज़ार तीन सौ का यहाँ पर मैं पी ऑप्शन यहाँ पर बाय करने वाला हूँ, ठीक है। ऑप्शन को बाय करने वाला हूँ चौबीस हज़ार ओके तीन सौ को, चौबीस हज़ार तीन सौ का यहाँ पर मैंने स्ट्राइक प्राइस ऐड कर लिया। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ठीक है, एक्सपायरी के ऊपर आपको ध्यान देना है। यहाँ पर आपको मंथली एक्सपायरी सिलेक्ट करना है। अभी अगस्त चल रहा है तो यहाँ पर आपको उनतीस अगस्त आपको सिलेक्ट करना है, तो सिंपल से यहाँ पर उनतीस अगस्त आपको सिलेक्ट कर लेना है। चौबीस हज़ार तीन सौ के मैंने स्ट्राइक प्राइस लिए, आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट कर सकते हो। पी साइड का ट्रेड यहाँ पर देखना, पी साइड का ले रहा हूँ। नंबर ऑफ लॉट, एक लॉट अगर मैं यहाँ पर डालता हूँ तो यहाँ पर मुझे दस हज़ार की कैपिटल लगने वाली, ठीक है। एक लॉट अगर मैं डाल रहा हूँ तो मुझे दस हज़ार की कैपिटल लगने वाली। अगर आप कोई दूर का एक्सपायरी अगर सिलेक्ट करते हो तो इसका प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। इसका प्रीमियम अगर आप देखो चार सौ तीन के आसपास चल रहा है इसका प्रीमियम, ठीक है। पास वाली एक्सपायरी का अगर आप सिलेक्ट करके दो तो इसका प्रीमियम कम होता है, लेकिन अगर आप मंथली एक्सपायरी का करोगे तो उसका प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सेफ होता है, आपका कैपिटल काफ़ी ज़्यादा सेफ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टोटल दस लॉट यहाँ पर बाय करने वाला हूँ, क्योंकि एक लाख के आसपास यहाँ पर मैं कैपिटल लगाना चाहता हूँ। तो एक लाख के आसपास यहाँ पर मेरा कैपिटल लगने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो सिंपल से यहाँ पर मैं बाय के ऑप्शन पर क्लिक करके बाय कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने इसे बाय कर लिया है और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर इक्कीस सौ के आसपास यहाँ पर हमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने पी साइट में एंट्री बनाई है, मंथली एक्सपायरी सिलेक्ट की है, चार सौ एक पे हमने इसे बाय किया था, चार सौ ग्यारह के आसपास अभी इसका प्रीमियम चल रहा है, ठीक है। अभी चौबीस सौ के आसपास हमारा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, यानी कि मार्केट अब यहाँ से नीचे जा रहा होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर आपको देखना होगा कि मार्केट का मोमेंटम, अभी आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर बाय किया है और यहाँ पर आपको टारगेट, ठीक है, टारगेट भी आप अपने हिसाब से रखना, यहाँ पर कोई भी कॉपी मत कर लेना कि जो मैंने टारगेट लिया है वही टारगेट आपको लेना है। यहाँ पर मैंने सीधा सीधा एक मंथ के अगर एक्सपायरी सिलेक्ट किए तो काफ़ी बड़ा टारगेट यहाँ पर मैं लेने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर हमारी एंट्री हुई है तो सीधा सीधा यहाँ पर मैं तेईस हज़ार पाँच सौ का टारगेट लेने वाला हूँ, ठीक है। तेईस हज़ार पाँच सौ का टारगेट साढ़े सात सौ पॉइंट का टारगेट रहेगा, ठीक है। साढ़े सात सौ पॉइंट का यहाँ पर मैं टारगेट लेना चाहता हूँ और सीधा सा स्टॉप लॉस लूँगा यहाँ पर चौबीस हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। दो सौ ढाई सौ पॉइंट का यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस रहेगा, दो ढाई सौ परसेंट का, सॉरी दो ढाई सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। चौबीस हज़ार पाँच सौ का यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस रहेगा और तेईस हज़ार पाँच सौ का यहाँ पर मेरा टारगेट रहेगा। अगर मार्केट मुझे देगा तो यहाँ पर सात सौ साढ़े सात सौ पॉइंट का यहाँ पर टारगेट देगा और अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चला गया तो ढाई सौ पॉइंट का यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर मैंने बड़ा टारगेट लिया है, क्योंकि यहाँ पर मंथली एक्सपायरी सिलेक्ट करने का अर्थ सिंपल सा होता है कि यहाँ पर आप एक मंथ तक होल्ड कर सकते हो। ठीक है, मार्केट अगर इसके ऊपर भी चला गया, ठीक है, यहाँ पर अगर मार्केट इसके ऊपर भी चला गया तो भी यहाँ पर मैं एग्जिट नहीं करूँगा, लेकिन एक सेफ होने की वजह से यहाँ पर मैंने स्टॉप लॉस लगा के रखा है, क्योंकि मंथली अगर एक्सपायरी सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से प्रीमियम डीके नहीं होता है, तेज़ी से बढ़ता भी नहीं है, लेकिन डीके भी कभी तेज़ी से होता नहीं है। ठीक है, एक बात हमेशा ध्यान में रखना। तो इसलिए यहाँ पर मैंने इसे एक्सपायरी तक होल्ड करके रखूँगा और आपको दिखाऊंगा किस तरह से यहाँ पर प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है। इस तरह से मार्केट का मूवमेंट देखकर हमने यहाँ पर पीई साइट में एंट्री बनाई है, क्योंकि मार्केट में आप लोगों को पता होगा मार्केट में अगर सेलिंग आ गई तो ये सेलिंग कंटिन्यू होती है और यहाँ पर हमें हर दिन सेलिंग ही देखने को मिलेगी। आज मार्केट गैप अप खुला है तो यहाँ पर मार्केट में सेलिंग आना काफ़ी ज़्यादा चांसेस आए कि अभी भी मार्केट में सेलिंग ही आएगा और दो दिन अगर मार्केट इस तरह से गैप डाउन खुला तो 700 पॉइंट का टारगेट हमारा इजीली हिट हो सकता है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।